क्राइस्ट चर्च में ताश के पत्तों की तरह बिखरी भारतीय बल्लेबाजी। कप्तान शिखर धवन से लेकर गिल और सूर्यकुमार यादव से लेकर ऋषभ पंत सभी के सभी हुए ढेर। केवल ऊपर से श्रेयस तो नीचे से सुंदर ने किसी तरह बचाई भारत की लाज। श्रेयस सुंदर की जोड़ी के चलते मुकाबले में बरकरार रही टीम इंडिया की साख। तो आइए दोस्तों, इस वीडियो में जानते हैं कैसे सीरीज बराबर करने वाले मुकाबले में एकदम से ढह गई भारत की बल्लेबाजी और केवल दो बल्लेबाजों के बूते जगी रही टीम की उम्मीदें। भारत और न्यूजीलैंड के बीच सीरीज का तीसरा और आखिरी मुकाबला क्राइस्ट चर्च के हेगल ओवल में खेला गया, जहां इस मुकाबले से पहले भारत सीरीज में एक जीरो से पीछे था और शिखर धवन एंड कंपनी को सीरीज बराबर करने के लिए मुकाबला जीतना जरूरी था। हालांकि लगातार तीसरे मुकाबले में गब्बर के सिक्के के साथ बैड लक जारी रहा, जिसके चलते फिर से टीम इंडिया को पहले बल्लेबाजी का न्योता मिला। क्राइस्ट चर्च की हरी विकेट पर बल्लेबाजी आसान नहीं रहने वाली थी और ये पहले ही ओवर से प्रतीत हो गया था, जब इनफॉर्म बल्लेबाज गिल स्विंग होती गेंदों का सामना करने में असहज हो रहे थे। हालांकि दूसरे छोर पर शिखर धवन अटैकिंग अप्रोच दिखा रहे थे, पर जैसे ही गिल ने एक्सेलरेटर करने की कोशिश की, नौवें ओवर में एडम मिलन ने आकर उनका विकेट झटक लिया और उनतालीस रनों की ओपनिंग साझेदारी का अंत हो गया। पर इसके बाद बल्लेबाजी करने आए श्रेयस अय्यर ने अपने अंदाज में चौके के साथ खाता खोला। उधर धवन को स्टार्ट मिल चुका था, लेकिन अपने शुरुआत को भारतीय कप्तान ज्यादा लंबा नहीं कर सके और तेरहवें ओवर में उन्हें भी मिलने ने बाहर का रास्ता दिखा दिया। पचपन पर दोनों ओपनर पवेलियन लौट गए। पूरा दारोमदार श्रेयस अय्यर के कंधों पर था। चौथे पर ऋषभ पंत पहुंचे, जिनके अपने आलोचकों को जवाब देने का ये आखिरी मौका था। उन्होंने दो चौके जरूर लगाए, लेकिन एक बार फिर से गैर जिम्मेदाराना तरीके से खराब शॉट मारकर वो अपना विकेट दे बैठे। सोलह गेंदों में दस रन बनाकर ऋषभ पंत भी चलते बने। सौ रनों के अंदर ही टीम इंडिया का टॉप ऑर्डर ड्रेसिंग रूम की शोभा बढ़ा रहा था। उम्मीदें स्काई से भी काफी लगाई गई, लेकिन शायद वनडे फॉर्मेट में सूर्या का टी ट्वेंटी खेलने का अंदाज सूट नहीं कर रहा। टीम को पहले ही दो बड़े झटके दे चुके मिलने ने पच्चीसवें ओवर में स्काई को भी सस्ते में निपटा दिया और टीम इंडिया की कमर ही तोड़ दी। एक एंड पर श्रेयस अय्यर लगे हुए थे, पर कोई भी उनका साथ निभाने को तैयार नहीं था। अकेले श्रेयस अय्यर शुरुआत में रन बनाने का ठेका अपने सर पर लेकर आगे बढ़ रहे थे, पर जैसे ही श्रेयस न्यूजीलैंड की धरती पर लगातार पांचवां अर्धशतक लगाने की दहलीज पर खड़े थे, ठीक उसी समय लॉकी फर्ग्यूसन की एक गेंद पर श्रेयस की एक चूक पूरी टीम को मझधार में डाल गई। उनसठ गेंदों में उनचास रनों की पारी खेलकर श्रेयस अपने अर्धशतक से सिर्फ एक रन से चूक गए और एक सौ इक्कीस रनों पर ही आधी भारतीय टीम पवेलियन में चली गई। यहां से अकेले युवा ऑलराउंडर वाशिंगटन सुंदर पर सारी जिम्मेदारी आ गई थी। इसी बीच sanju samson की जगह खेल रहे दीपक हुड्डा बल्ले से बिल्कुल ही फ्लॉप रहे। 25 गेंदों में केवल 12 रन बनाकर हुड्डा भी सुंदर का साथ छोड़ गए और एक पर छह विकेट खोकर टीम इंडिया बिल्कुल बैकफुट पर थी। अकेले सुंदर टीम इंडिया की डूबती नैया को संवारने में लगे थे। इस बीच दीपक चाहर ने आकर मिचेल को दो छक्के लगाकर थोड़ा सा मोमेंटम शिफ्ट करने का प्रयास किया, पर मिचेल ने भी शानदार वापसी करते हुए दीपक चाहर के तीसरे प्रयास को विफल कर दिया और इसी के साथ मात्र 170 पर ही सुंदर को छोड़ सारे बल्लेबाज पवेलियन में थे। किसी तरह सुंदर डटे हुए थे और भारत की साख बचाने का काम बखूबी निभा रहे थे। सुंदर की एक अति सुंदर पारी के चलते भारत मुकाबले में बना हुआ था। चहल, अर्शदीप और उमरान जैसे पुछल्ले बल्लेबाजों के साथ मिलकर वाशिंगटन सुंदर किसी तरह भारत को सम्मानजनक स्थिति में पहुंचाने में कामयाब हुए। दबाव भरे हालातों में आकर इस युवा ऑलराउंडर ने न केवल इस मुकाबले में एक शानदार अर्धशतक लगाया, बल्कि अपनी पारी से इस युवा खिलाड़ी ने टीम इंडिया की लाज भी बचाई। तो दोस्तों, आप वाशिंगटन सुंदर के इस जुझारू प्रयास को 10 में से कितने अंक देना चाहेंगे? हमें अपने जवाब नीचे कमेंट में जरूर बताइए और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लें।